श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा और व्रत का विधान है। एकादशी का व्रत अपने नियमों को लेकर बेहद कठिन माना जाता है। हर माह दोनों पक्षों में एकादशी का व्रत होता है। वहीं माघ मास में आने वाली कृष्ण पक्ष की एकादशी को षटतिला एकादशी कहा जाता है। समस्त एकादशियों का अलग ही महत्व होता है। षटतिला एकादशी 28 जनवरी शुक्रवार को पड़ रही है और माता लक्ष्मी की इस दिन विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए यह दिन शुभ है, क्योंकि शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी का दिन माना जाता है। इस दिन कुछ ऐसे उपाय कर लिए जाएं तो आपको भगवान विष्णु के साथ साथ माता लक्ष्मी की कृपा भी प्राप्त होती है। आइए जानते हैं कुछ उपाय जिनको करके आप अपने जीवन की प्रत्येक समस्या, जैसे कि धन संबंधी समस्या है, शिक्षा, बीमारी, अन्य कोई समस्या हो तो आप यह उपाय अवश्य कर लें। आपने घर में सुख शांति समृद्धि के लिए भी इन उपायों को किया जा सकता है और अपने घर की समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं क्या है उपाय। सबसे पहले आप एकादशी के दिन सुबह सुबह उठकर भगवान विष्णु का पूजन करें, माता लक्ष्मी का पूजन करें और जिस लोटे से आप जल प्रज्वलित करते हैं तुलसी माता को, सूर्य भगवान को, उस जल में आप काले तिल जरूर मिला लें और एक चुटकी हल्दी का पाउडर जो होता है वह जरूर मिलाएं। उस जल से आप सूर्य भगवान को भी अर्घ दें और उसी जल से आप तुलसी माता को जड़ में अर्घ दें। तुलसी माता के जड़ में उस जल को समर्पित करने से आपके समस्त कष्ट दूर हो जाते हैं। आप नहाने के पानी में भी तिल जरूर मिला लें। कहा जाता है कि यह मास तिल के दान और तिल के उपयोग के लिए उत्तम माना गया है। तो भगवान विष्णु की पूजा में आप तिल का विशेष उपयोग करें। भगवान विष्णु माता लक्ष्मी को तिल समर्पित करें। तिल से बने लड्डू या फिर तिल से बने कोई भी पकवान का भोग जरूर समर्पित करें। इस दिन आप खीर का भोग अवश्य लगाएं। खीर आपको चावल की नहीं बनानी है। विशेषकर ध्यान रखें कि इस दिन आपको खीर साबूदाने की या फिर आप ड्राई फ्रूट्स की यानी मेवों की खीर बना सकते हैं। दूध से, गाय के दूध से निर्मित खीर जरूर बनाएं अपने घर में। अगर आप धन की प्राप्ति चाहते हैं तो आप तुलसी माता को जड़ में सफ़ेद गाय का दूध, कच्चा दूध समर्पित करें। कच्चा दूध समर्पित करने से आपके घर में धन धान्य की कोई कमी नहीं रहती। शाम के समय आपको तुलसी और पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक जरूर प्रज्वलित करना है। इससे शाम के समय तुलसी माता के सामने आपको सरसों के तेल का दीपक प्रज्वलित करें और पीपल के वृक्ष के नीचे भी आप सरसों के तेल का दीपक जरूर समर्पित करें, क्योंकि पीपल के वृक्ष के नीचे शाम के समय माता लक्ष्मी विराजमान होती हैं, साथ ही विष्णु भगवान। आप एकादशी के दिन भगवान विष्णु के लिए सत्यनारायण व्रत की कथा भी कर सकते हैं। पंचामृत से भगवान श्री कृष्ण विष्णु भगवान को स्नान करवाएं, पंचामृत का भोग लगाएं, खीर का भोग लगाएं। इस दिन हो सके तो सत्यनारायण व्रत कथा भी सुन सकते हैं। आप हमारे चैनल के द्वारा पूरी पूजा विधि भी देख लीजिएगा और व्रत कथा भी सुन लीजिएगा। हमारे चैनल पर डला हुआ है वीडियो, आप जरूर देखिएगा। और भी कई उपाय जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़िए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हम जब भी कोई वीडियो डालेंगे आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता दी।